दोस्तो इस वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ही टेलेंटिड और खूबसूरत एक्टरस हैली साह के बारे में वो हैली साह जिन्होंने एट्ट क्लास में ही अपना टीवी डेव्यू कर लिया था लेकिन ये बात आप नहीं जानते होंगे कि उन्हें उनके पहले ओडिसन में ही रिजेक्ट कर दिया गया था इसके बाद वो कैसे इतनी पॉपुलर एक्टरस बनी आज की डेट में उनकी नेट वर्थ कितनी है उनकी पहली सेलरी कितनी थी कौन है उनका बॉइफ्रेंड इस वीडियो में हम हैली के बारे में ऐसी ही बहुत से इंट्रेस्टिंग बातें जानेंगे इसी लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर वेल आइकॉन प्रेस कर दें तो चलिए बात करते हैं सुरू से हैली साह का जन्म साथ जनवरी साल 1996 में एक हायर मिडल क्लास हिंदू फेमिली में गुजरात के एहमदावाद सहर में हुआ बात करें हैली की फेमिली की तो उनकी फेमिली में मां हैं पापा हैं जो के एक एडोकेट हैं और उनका एक छोटा भाई है हैली अपने भाई के साथ बहुत अच्छी बॉन्डिंग शेयर करती हैं दोस्तो बहुत कम उम्र से ही हैली ने स्कूल में एक्टिंग और डांस करना सुरू कर दिया था बच्पन से ही हैली को क्यूटनेस और टेलेंट की बहुत तारीफ मिलती आई हैली की स्कूली पढ़ाई दा एचबी कापाडिया निव हाइ स्कूल में नगर एहमदाबाद से हुई और ग्रेजूएशन उन्होंने मुंबई से ही की क्योंकि स्कूल टाइम से ही उन्हें मुंबई में टीवी में काम मिल गया था दरसल हैली के इंट्रेस्ट और टेलेंट को देखती हुए उनकी पापा ने एक्टिंग में भेजने को ट्राइ करना शुरू कर दिया था इसी दौरान हैली के पिता को पता चला कि उनका एक दोस्त किसी कास्टिंग डायरेक्टर को जानता है उन्होंने अपने दोस्त के लिंक से हैली का पहला ओडिसन कराया उस टाइम हैली एट्थ क्लास में पढ़ती थी हैली ने ओडिसन दे दिया जहां उनका सेलेक्शन नहीं हुआ जिस रॉल के लिए हैली का ओडिसन हुआ था वो काफी चैलेंजिंग था ओडिसन में कास्टिंग डायरेक्टर को लगा कि साइद हैली अभी उस रॉल को नहीं कर पाएंगी इसलिए उन्हें सिलेक्ट नहीं किया गया लेकिन फिर कुछ समय बाद उसी कास्टिंग डायरेक्टर ने एक और सीरियल के यंग रॉल के लिए हैली को बुलवाया हैली का फिर से ओडिसन हुआ और इस बार हैली का सिलेक्षन हो गया ये टीवी सो था जिंदगी का हर रंग गुलाल जिसमें उन्होंने टली नाम की एक यंग एज गरल का रॉल प्ले किया था इस सो में हैली की एक्टिंग पसंद की गई इसलिए उन्हें और भी टीवी सोस के ओफर्स आने लगे इसके बाद हैली ने दिया और बाती हम अराक्षमी खेलती है जिंदगी आँख में चोली खुसियों की गुल्लक इन टीवी सोस में काम किया हैली को काम तो मिल रहा था पर कोई ऐसा रॉल नहीं मिल रहा था जो उन्हें बड़ी पेंचान दिला सके और उस रॉल के लिए वो सुरू से ही तलास में थी काफी टैम बीतने के बाद साल 2015-2016 में वो समय आया जब हैली को मिला टीवी सो स्वरागनी योडे रिस्तों के सुर। इस सो में हैली ने स्वरा महिस्वरी का रॉल प्ले किया जिससे उन्हें बहुत सक्सेज मिली और इस सो से लोग उन्हें स्वरा नाम से भी जानने लगे इसके बाद साल 2016 में उन्हें देवांसी टीवी सो मिला इस सो ने भी हैली को बहुत पॉपलेटी दिलाई इसके बाद हैली ने लाल इस्क सूफियाना प्यार मिरा और इसक में मर जावा टू इन टीवी सोस में भी काम किया और वो बन गई टीवी की स्टार एक्ट्रेस हैली ने साल 2016 में डांसिंग रियालिटी सो जलक दिखला जा में भी पाटिसिपेट किया था इन सोस के अलावा हैली ने टीवी पर कॉमेडी नाइट विद कपिल ससुराल सिमर का छोटी सर्दार नी जैसे कई सारे सोस में इस्पेसल अपिरेंश दिया टीवी के अलावा हैली हैपी बर्थडे और जिवा इन सोट फिल्म्स में भी काम कर चुकी है हैली के इन सोस में काम करने से हैली ने करोड़ों में फेन फॉलोंग कमाई है साथ ही करोडों रुपए भी कमाई हैं आज की डेट में हैली साह की नेट वर्थ लगबग 15 करोड इंडियन रुपीद है चलिए दोस्तों हैली के बारे में कुछ और इंट्रेस्टिंग बातें जान लेते हैं हैली ने अपने सुरुआती टीवी सो के बारे में एक बात बताई उन्होंने कहा के उन्हें उनकी एक्टिंग के लिए सबसे पहली तनख़ा 900 रुपए मिली थी साल 2021 में हलो रे हलो म्यूजिक वीडियो के साथ हैली का म्यूजिक वीडियो डेव्यू वी हुआ था बात करें हैली की हाइट की तो उनकी हाइट लगबग 5 feet 5 inch और फिलहाल उनका बोडि वेट 52 kg है और अगर बात करें उनकी relationship या boyfriend की तो वो अभी तक किसी भी open relationship में नहीं रही है हैली को डांस करना ट्रेवल करना म्यूजिक सुनना बहुत पसंद है हैली को स्वरागिनी टीवी सो के लिए Best Actress के अवोर्ड से समानित किया गया था Golden Petal Awards में Academy Awards में हैली को देवानसी टीवी सो के लिए फिर से Best Actress का अवोर्ड मिला इन अवोर्ड के अलावा भी हैली को अलग-अलग category में डिर सारे अवोर्ड मिल चुके हैं टीवी के अलावा हैली सोसल मीडिया पर भी काफी एक्टिव रहती है और इंस्टाग्राम पर वो फोटो सूट, लाइफस्टाइल और रिल्स अक्सर पोस्ट करती रहती है देखा देखा अशा लगता है आपको मैं नहीं जानती तो फ्रेंट्स ये थी लाइफ स्टाइल और लाइफ स्टोरी एक्टर सैली सा की उम्मीद है वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी वीडियो एंड तक देखा है तो वीडियो पर अपना रिस्पोंस लाइक शेर और कमेंट करके जरूर दें आपकी हर कमेंट हमारे लिए बहुत वैल्यू रखती है वीडियो एंड तक देखने के लिए थैंक्स हमारी हर अपडेट से जोड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें लाइकॉन प्लेस कर लें तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में तू मेरे लिए तू बरकत का तावीज है